नरेला में मिट्टी माफिया और पुलिस दिल्ली विकास परादीकर्ण गड़ जोड में चुगान सबत तो बहुत पहले ही विलिपतो चुका है क्यूंकि अधिकारियों की नाक के नीचे जिस तरह जेसीवी से धर्ती का सीना चीरा जा रहा है अब वो अवेद खनन का रूप ले चुका है और ये खेल सिस्टम की सा पर दिन राद धडल्ले से चल रहा है इसका ताजा उधानन दिल्ली विकास परादीकर्ण नरेला चेतर में देखने को मिला वहाँ दिकारियों की मिली भगत से सरकारी मिट्टी का भूमाफ्याओं दावारा अवेद खनन किया जा रहा है सरकारी मिट्टी को बेच कर कमा रही है मोटी रकम और वो भी परसासन की मिली भगत से राजधानी में बैटे खनीजवी बाग अधिकारियों और आला धिकारियों की नाक के नीचे नरेला थाना छेतर से दिन राध धडले से सरकारी मिंटी का आवेद खनन नोरा है ये हम नहीं ये तस्रीर एक खुद बया कर रही है इसके बावजूत भी परसासन चुपी साधी बैठा हुआ है इससे ने सिर्फ नरेला चेतर का अस्तित्तव खत्रे में है बल्कि परियावरण को भी नुक्सान पहुँच रहा है जिम्यदारों की सुस्ती के चलते खनन माफिया मिट्टी की मनमानी कीमत वसूल कर चांदी कुड रहे है आपको बता दे कि पहले भी नरेला बावाना थाने के ऐसेचो समेत काफी पुलिस कर्मी पहले भी इस मिट्टी की भेट चड़ चुके है लेकिन फिर भी इन मिट्टी माफियाओं पर कारवाई नहीं करती तो इसका मतलब साफ है कि पैसो की खनक ने सामने सब कुछ मुख दर्शक बने हुए है इन मिट्टी के खनन माफियाओं के दिन रात अवेद खनन का काम जोर उपर है दिन रात लगातार चल रहे डंफरों ने सड़क को जरजर बना कर रख दिया है अपसरों की नाक के नीचे जैसे नरिला छेतर में परती दिन लाकों रुपे कमाए जा रहे हैं और माफियाओं के दबाओं में होरे खनन को रोकने की कारवाई पर पुलिस चुपी साद लेती है आप देखने वाली बात होगे कि दिल्ली विकास परादीकर्ण या दिल्ली पुलिस इन अवेद खनन माफियाओं पर कोई कारवाई करती है या फिर ऐसे ही अपनी चुपी बनाए रखती है जिसके चलते अवेद खनन का काम धडले से चलता रहेगा